आज हम लोग देखेंगे भारतीय इतिहास से कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जो वातापी या बादामी के चालुक्य वंश से रहेगा। प्रथम ऐतिहासिक शासक जय सिंह प्रथम तथा प्रतापी शासक पुलकेशी सिंह प्रथम, किंतु चालुक्य वंश का प्रथम निर्माता कीर्तिवर्मन को जाता है। बादामी के चालुक्य तो बेंगी के चालुक्य संस्थापक विष्णुवर्धन प्रथम को माना जाता है। कल्याणी के चालुक्य संस्थापक तैल द्वितीय को माना जाता है और संस्थापक जय सिंह को और वास्तविक संस्थापक पुलकेशी सिंह प्रथम को माना जाता है। इस वंश का महान प्रतापी शासक पुलकेशी सिंह द्वितीय था, जिसके बारे में जानकारी ऐहोल प्रशस्ति अभिलेख से मिलती है। पुलकेशी सिंह द्वितीय का संघर्ष पल्लव वंश के शासक महेंद्र वर्मन द्वितीय के साथ हुआ था, जिसमें पुलकेशी सिंह द्वितीय विजय हुआ था, किंतु पल्लव की राजधानी कांची पर अधिकार न करने करके वे अपनी राजधानी वातापी लौट आया। पुलकेशी सिंह द्वितीय अपनी प्रारंभिक सफलता के पश्चात पुनः पल्लव की राजधानी कांची पर आक्रमण किया। इस समय यहाँ का शासक नरसिंह वर्मन प्रथम था, जिसने पुलकेशी सिंह द्वितीय को पराजित कर दिया और उसका पीछा करते करते वातापी तक आ गया और वातापी पर कुछ समय के लिए अधिकार करके वातापी को ये वातापी विजेता की उपाधि धारण किया। इसके अतिरिक्त इन्होंने वातापी में स्थित मल्लिकार्जुन मंदिर के दीवार पर अपना एक अभिलेख खुदवाया। पट्टडकल शिव मंदिर को बीचेश्वर शिव मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। इस वंश का अगला महत्वपूर्ण शासक विक्रमादित्य द्वितीय बना। इसके शासन काल में पुनः पल्लव वंश एवं चालुक्य वंश के बीच संघर्ष प्रारंभ हो गया। विक्रमादित्य द्वितीय ने चालुक्य वंश की राजधानी को मजबूत करना चाहा, जिसके कारण उन्होंने पल्लव राज्य पर आक्रमण कर दिया और उसकी राजधानी कांची पर अधिकार करके कांची कोण या कांची विजेता की उपाधि धारण की और साथ ही कांची में स्थित राजसिंहेश्वर मंदिर के दीवार पर अपना एक अभिलेख खुदवाया। चालुक्य वंश का अंतिम शासक कीर्तिवर्मन था। इसके काल में दंती दुर्ग नामक सामंत या गुलाम ने कीर्तिवर्मन द्वितीय की हत्या करके चालुक्य वंश के स्थान पर एक नया राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किया। Thank you friend, अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, साथ में बेल आइकन के बटन दबाना नहीं भूलें।